Hello Scorpio, welcome to love with universe. आज हम यहाँ पर देखने वाले हैं कि 2024 का फर्स्ट महीना यानी जनवरी मंथ आपका कैसा गुजरने वाला है, क्या-क्या चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे जनवरी मंथ में, क्या-क्या बदलाव आने वाले हैं, या फिर आपके करियर के साइड से, आपके लव लाइफ के साइड से क्या कुछ होने वाला है, यही हम चेक करने वाले हैं डिटेल में। सो प्लीज़ पॉजिटिव रहें। अगर आपकी राशि Scorpio है यानी Vrishchik Rashi है तो ये रीडिंग आपके लिए है। ओके, देख लेते हैं आपका जनवरी मंथ कैसा गुजरने वाला है। आपके हेल्थ से रिलेटेड अगर कुछ कार्ड्स आया तो मैं वो भी आपको बता दूंगी। ओके, सो पूरी तरीके से देख लेते हैं। कार्ड्स तो बेहद ज़्यादा तरीके से ब्यूटीफुल आ रहे हैं। सो मैं बता दूंगी धीरे धीरे से। वाओ, बॉटम ऑफ द डेक में यहाँ पर आप देख सकते हो जैक ऑफ क्लब्स है। ओके <laughs> तो देखो यहाँ पर जनवरी मंथ में आप किसी के साथ घूमने जाने वाले हो। देखो ये लव लाइफ के साइड से भी हो सकता है, मैक्सिमम मुझे लव लाइफ के साइड से ही दिख रही है, या फिर, आ, क-, आ, करियर के साइड से भी हो सकता है कि बहुत से लोगों के साथ आप पिकनिक में जाओ या फिर अपने घर के फैमिली मेम्बर्स के साथ आप कहीं पर घूमने जाओ जनवरी मंथ में। बट आप किसी के साथ डेट में भी जा सकते हो क्योंकि यहाँ पर दिख रही है मुझे। किसी के साथ डिनर पे भी जा सकते हो। बट ओवरऑल आपके मन में ना एक खुशी रहेगा, एक्साइटमेंट रहेगा, दिख रही है। एंड, uh, ये एक्साइटमेंट कुछ ऐसा होने वाला है कि आप एक्साइटमेंट के मारे कुछ चीज़ें ना आपके घर पे भूल कर भी चले जा सकते हो, एंड जिसकी वजह से हो सकता है आपको वापस आना पड़े या फिर आपको रास्ते पर थोड़ा सा, आ, प्रॉब्लम फेस हो, मुझे दिख रही है। तो आपको थोड़ा सा एक्साइटमेंट को कम करके पेशेंस के साथ चलना है। हाँ यस, यहाँ पर कार्ड्स बहुत ज़्यादा अच्छे आए हैं तो एक्साइटमेंट तो बनता है। तो इस टाइम पर आप किसी को प्रपोज़ करने के बारे में सोच भी सकते हो, ऐसा एक वाइब्स भी मुझे मिल रहा है। आपके ख्यालात कुछ ऐसे ही दिख रहे हैं। अ, देखो यहाँ पर कौन-कौन सी एनर्जीज हैं मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पर air sign Gemini Libra Aquarius है, fire sign Aries Leo Sagittarius है, okay, earth sign Taurus Virgo Capricorn है, water sign Cancer Scorpio Pisces है। फाइन। सो यहाँ पर, अ, सारे एनर्जीज ही एक साथ मौजूद दिख रहे हैं मुझे। सो नॉट टू वरी। यहाँ पर जनवरी मंथ का जो स्टार्टिंग एनर्जी है यहाँ पर आप देख सकते हो टू ऑफ कप से, मतलब कि टू ऑफ हार्ट से। इस टाइम पर ना आपकी लाइफ में कम्युनिकेशन आती हुई दिख रही है। किसी एक इंसान के लिए अगर आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, वो आपका चाहे एक्स हो या फिर आपका पुराना कोई फ्रेंड हो या फिर आपका एग्जिस्टिंग पार्टनर क्यों ना हो, तो उसी इंसान के साथ बहुत सारा बातचीत होने वाला है जनवरी मंथ के स्टार्टिंग में। एक रीयूनियन दिख रही है, एक रिकन्सिलेशन की चांस भी यहाँ पर मौजूद दिख रही हैं। एंड मुझे दिख रही है इस टाइम पर आपके और किसी इंसान के बीच में दूरियां घटने वाला है, बहुत ज़्यादा प्यार इंक्रीज़ होने वाला है।
आप दोनों के दरमियाँ। बहुत टाइम से चल रही किसी मिसकम्युनिकेशन या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग का हल यहाँ पर मुझे अच्छे से नज़र आ रही है। आपकी लव लाइफ में ओवरऑल खुशियाँ आती हुई दिख रही हैं, हार्मनी क्रिएट होता हुआ दिख रहा है। एंड अगर मैं करियर के साइड से कहूँ तो यहाँ पर मुझे दिख रही है कि आपके साथ किसी एक इंसान का ना बिजनेस डील पक्का होता हुआ दिख रहा है। कोई एक इंसान इस टाइम पर आपको अपने काम में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हुए दिख रहे हैं, जिसके दौरान आपको आपके काम में कुछ सक्सेस भी दिख सकते हैं। तो एक हेल्पिंग हैंड आपकी तरफ आती हुई दिख रही है, वो चाहे लव लाइफ के साइड से हो, वो चाहे आपके करियर के साइड से हो, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो एक नेगेटिव फेज एंड हो रहा है, ये डेथ का कार्ड है, तो कुछ नेगेटिव साइकिल से आप इस टाइम पर निकलने वाले हो एंड एक पॉजिटिव साइकिल में आप एंटर करते हुए दिख रहे हो। कुछ चीज़ों को शायद आप पीछे छोड़ नहीं पा रहे थे या फिर बहुत टाइम से किसी को भूलने की कोशिश कर रहे थे, वो भी नहीं हो रहा था, तो भूलने की ज़रूरत नहीं है। मुझे दिख रही है कि वो इंसान इस टाइम पर आपकी लाइफ में वापस आने के बारे में बहुत ज़्यादा सोचेंगे एंड हो सकता है कि आप किसी जॉब को, किसी बिज़नेस को भूलने की कोशिश कर रहे थे जो शायद ही आपने बहुत ज़्यादा शिद्दत के साथ स्टार्ट किया था या फिर नौकरी को ज्वाइन किया था, बट उस नौकरी ने या फिर उस बिज़नेस ने आपको अच्छा खासा मुनाफा नहीं दिया है, बहुत ज़्यादा सर्व नहीं किया आपको, तो इसके वजह से आप एक न्यू जॉब, न्यू बिज़नेस की ओर बढ़ते हुए दिख रहे हो मुझे। बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वे में, मन में बहुत ज़्यादा शिद्दत एंड आशा लेकर आप आगे बढ़ते हुए नज़र आ रहे हो। पीछे की चीज़ों को कहीं ना कहीं आप भूल कर एक न्यू शुरुआत करने की ओर जाते हुए दिख रहे हो मुझे। एंड देखो यहाँ पर मिड जनवरी के साइड में आया है five of hearts and jack of diamonds. देखो मैं पहले बताना चाहती हूँ कि फाइव ऑफ हार्ट्स जो कार्ड है वो आ, एक मिस्टेक से सीखने की बात करता है। आपका जो ये पुराना साइकिल था, जिस साइकिल को आप जनवरी मंथ के स्टार्टिंग में एंड करने वाले हो, आपके लाइफ में एंड होने वाला है, उस पुराने साइकिल से आपने बहुत कुछ सीखा है, वो चाहे लव लाइफ के साइड से हो, वो चाहे आपके करियर के साइड से हो, तो वो जो आपने सीखा है मिस्टेक से, उसको ही काम में लगाकर आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हो, क्योंकि आपके पास एक क्लैरिफिकेशन आ जाएगा कि नहीं आ, कौन सही है, कौन गलत है, कौन सा इंसान आपको पसंद करता है या फिर कौन आपके लिए बने हैं, कौन आपको आ, कौन आपके बारे में अच्छा सोचता है, बुरा सोचता है। कहीं ना कहीं आपका जो मन है ना वो आपको क्लियरली इस टाइम पर इंडिकेशन दे देगा एंड जिसकी वजह से आप किसी को गलत नहीं समझने वाले हो, किसी को गलत समझकर अपने से दूर नहीं ढकेलने वाले हो, किसी ऑफ़र को आप इस टाइम पर रिजेक्ट नहीं करने वाले हो। आपने बहुत कुछ सीख लिया है, मैच्योर एक इंसान आप बन गए हो एंड इसके दौरान ही कहीं ना कहीं आपके मैनिफेस्टेशन इस टाइम पर पूरे होने की एक चांस दिख रही है। हो सकता है बहुत टाइम से प्रे कर रहे हो, लिख कर मैनिफेस्टेशन कर रहे हो या फिर सोच कर कर रहे हो, आ, कुछ नेगेटिव वे में सोच रहे हो, कभी कुछ पॉजिटिव वे में सोच रहे हो, तो आपके मन के कुछ दुविधाएँ ख़त्म होती हुई दिख रही हैं एंड कुछ विशेस फुलफिल होती हुई दिख रही हैं। देखो ये बहुत बड़ा कुछ होने वाला है ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, बहुत स्मॉल तरीके से भी ये जर्नी आपका स्टार्ट हो सकता है, बट धीरे धीरे से आपको समझ में आ जाएगा कि ये जर्नी आपके लिए कितना इंपॉर्टेंट है। आपका ये जो पास्ट के सिचुएशंस को भूलना या फिर आपका पास्ट की चीज़ों को माफ़ करके लेट गो कर देना, ये एक बहुत बड़ी बात होगी आपके लाइफ के लिए। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो जनवरी मंथ के लास्ट में टेन ऑफ डायमंड्स आया है। कहीं ना कहीं आप अपने फैमिली को बहुत इंपॉर्टेंस देने वाले हो। इस टाइम पर आप कोई भी डिसीजन लेने से पहले, वो चाहे करियर के साइड से, वो चाहे आपके लव लाइफ के साइड से हो, आप कोई भी डिसीजन लेने से पहले बहुत ज़्यादा अपने फैमिली से डिस्कस करते हुए दिख रहे हो। किसी को कोई प्रपोजल ऑफर देने से पहले भी आप यहाँ पर फैमिली के साथ डिस्कस करते हुए नज़र आ रहे हो मुझे, एंड किसी का प्रपोजल एक्सेप्ट करने से पहले भी। एंड इस टाइम पर आपकी फैमिली के लोग बहुत ज़्यादा खुशहाल नज़र आएंगे आपकी वजह से। कहीं ना कहीं आपका शादी इस टाइम पर तय होने की एक चांस दिख रही है, एक इंगेजमेंट फिक्स होने का या फिर किसी बंदी या फिर बंदा को सिलेक्ट करने का जो खुशी है वो आपके फैमिली इस टाइम पर मना सकते हैं। हम्म। तो घर में एक पूजा पाठ या फिर पॉजिटिव कार्य होने का एक चांस दिख रही है, बिग चांस दिख रही है। एंड इस टाइम पर ना आप अपने फैमिली क्रिएट करने के बारे में कुछ सोचोगे, मतलब कि अगर आप ऑलरेडी शादीशुदा हो तो यहाँ पर डेफिनेटली आपके फैमिली में लव रोमांस दिख रही हैं। अगर आप नहीं हो तो डेफिनेटली आपके शादी से रिलेटेड बात को लेकर आप यहाँ पर सोचते हुए दिख रहे हो कि आगे क्या करना है। एंड ओवरऑल जनवरी मंथ के एंड में आपके पास एक अबंडेंस आती हुई दिख रही है। बहुत बड़ी कुछ आ, सोचने की ज़रूरत नहीं है। देखो आपके काम में कुछ ग्रोथ या फिर आप जिस काम को लेकर पैशनेट फील करते हो वहाँ से हो सकता है आपको थोड़ा सा ज़्यादा मुनाफा लग जाए, ऐसे टाइप्स के एनर्जी वाइब्स मुझे मिल रहे हैं। बट ओवरऑल आपके पास अबंडेंस आती हुई दिख रही है, वो चाहे खुशियाँ की तरफ से हो, वो चाहे मटेरियलिस्टिक साइड से हो। नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो एस ऑफ हार्ट्स है। देखो ऑफ़र अपॉर्चुनिटी की बात तो यहाँ पर हो ही रही है। कोई इंसान आपको इस टाइम पर ऑफ़र कर सकते हैं या फिर जॉब ऑफ़र, कोई बिजनेस ऑफ़र आपके पास आ सकता है। कुछ कॉल, टेक्स्ट, मैसेजेस, इनविटेशंस यहाँ पर आती हुई दिख रही हैं। किसी की तरफ से अगर आप माफ़ी के लिए एक्सपेक्टेशन रख रहे थे तो यहाँ पर माफ़ी भी आती हुई दिख रही है आपके पास। हम्म। कुछ ना कुछ चीज़ें इस टाइम पर आपको रिसीव होने वाला है जो कि आपके दिल को बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड करेगा। देख लेते हैं यूनिवर्स आपको क्या गाइड करना चाहते हैं या फिर क्या मैसेज देना चाहते हैं जनवरी मंथ के लिए 2024 के लिए। सो, यहाँ पर है एस ऑफ मटेरियल्स। देखो आ, कुछ गिफ्ट्स आपको इस टाइम पर मिल सकता है क्योंकि जनवरी मंथ के स्टार्टिंग में आपके साथ किसी का मुलाकात होता हुआ दिख रहा है। आपके घर में अतिथि आ सकते हैं जो हो सकता है आपके लिए कुछ लेकर आए, कुछ स्पेशल, या फिर आपके पर्सन लव्ड वंस आपको कुछ गिफ्ट कर सकते हैं, आपके नियरेस्ट या फिर डियरेस्ट कोई इंसान आपको कुछ गिफ्ट कर सकते हैं जो कि आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगे एंड वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होने वाला है आपके लिए। हो सकता है नॉर्मली पैसों से एक्सपेंसिव ना हो वो चीज़ें, कोई आपको कुछ ड्राइंग करके दे, कुछ आ, गाना आपको सुनाए तो वो भी आपके लिए गिफ्ट ही होगा। एंड यहाँ पर है सिक्स ऑफ मटेरियल्स। क्या ही बताओ, इक्वल गिव एंड टेक वाला एक ऑफर, इक्वल गिव एंड टेक वाला एक रिलेशनशिप दिख रही है।
आप इस टाइम पर जनवरी मंथ में किसी को बहुत ज़्यादा अगर हेल्प करते हो तो उसके बदले में आपको उसी अमाउंट ऑफ हेल्प मिलने वाला है। किसी को अगर आप लव करते हो तो उसी अमाउंट ऑफ लव आपको मिलने वाला है वापस। तो आपका कोई भी एफर्ट या फिर कोई भी काम एकदम से उड़ नहीं जाएगा। अ, सभी एफर्ट का, सभी काम का रिजल्ट आपके पास आएगा इक्वली, फाइन। एंड किसी के साथ आपका दिल बहुत अच्छी तरीके से स्ट्रॉन्ग वे में कनेक्टेड होती हुई दिख रही है। आपका सोलमेट की एंट्री यहाँ पर बार-बार मुझे नज़र आ रहा है, ओके। ये जो डेथ का सिचुएशन है ये आपके लव लाइफ के साइड से भी क्रिएट हो सकता है, मैक्सिमम लोगों के लिए मुझे दिख रही है। एंड आपके लव लाइफ में एक खुशहाल ब्यूटीफुल फ्रेगनेंस वाला स्टार्टिंग दिख रही है। सो, यही है आपका जनवरी मंथ का reading guys. So thank you Scorpio, thanks for watching, bye.